आपने कोई भी scholarship को अप्लाई किया होगा, चाहे नेशनल scholarship होगा, आपका डिस्ट्रिक्ट scholarship होगा या स्टेट scholarship होगा या कोई भी आपका प्राइवेट या गवर्नमेंट scholarship होगा, उसमें आपने अप्लाई किया, आप कैसे अपनी पेमेंट, कैसे अपना पैसा चेक करोगे 100% इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको मिले ऐसे ही scholarship रिलेटेड अपडेट्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो पहले बात करेंगे nsp के बारे में, नेशनल scholarship ka paisa आप कैसे चेक करोगे, के बाद बाकी scholarship जो आपके होंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। तो क्या करना है आपको, अपना मोबाइल ब्राउज़र कोई भी ओपन करना है, गूगल में टाइप करना है pfms। आपने pfms का नाम सुना होगा या पता होगा, फिर भी नया अपडेट क्या है वो आपको बताएंगे। pfms type करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। पहला ही ऑप्शन, इस पर आप क्लिक कर लीजिएगा। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे सिंपली स्क्रॉल डाउन करके आपको दो ऑप्शंस मिल रहे हैं, जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। Know your payment and track nsp payment, आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, नो your payments पे क्लिक करना है। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। पहले वाले में अपना बैंक नेम टाइप कर लीजिए, उसके बाद दो बार अकाउंट नंबर डाल लीजिए, पहले वाले में account number and confirm account number, उसके बाद कैप्चा फिल करके आपको करना क्या है, send OTP on registered mobile number. अब यहाँ पे ध्यान ये रखना है, पहला आपको फिफ्थ करेक्टर्स ऑफ बैंक डालने हैं, लाइक आपका bank State Bank of India होगा, स्टेट बैंक ही डाल दीजिए, वही से ऑप्शन आएगा, इंटर कर लीजिए। सकते हो हमने डिटेल्स फिल करके ओटीपी पे क्लिक किया, ओटीपी नंबर पे गया, ओटीपी यहाँ पे देख सकते हो, OTP for your payment has been sent to registered mobile number, जो आपका मोबाइल नंबर होगा। एंड यहाँ पे देख सकते हो ओटीपी इस मोबाइल नंबर पे आ गया। अब वही ओटीपी यहाँ पे फिल करेंगे, वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे। हमने ओटीपी फिल करके वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने पूरे डिटेल्स आ जाएंगे। आपने इससे पहले जो आपको पेमेंट मिल गई होगी वो भी आपको शो करेगी। देख सकते हो स्टूडेंट का नाम, बैंक नेम, यहाँ पे आपकी scholarship स्कीम वो आएगी एंड अकाउंट यहाँ पे देख सकते हो अकाउंट ट्रांसफर हो चुका है 2020 एंड 21 का। अभी इस साल का इस स्टूडेंट को नहीं आया है क्योंकि आपने nsp में अप्लाई किया तो आपका स्टेटस सेंड टू pfms होना चाहिए। अगर यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत आ रही है इसके रिगार्डिंग तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिए। एंड अब जो बाकी स्टूडेंट्स जिनका स्टेट scholarship होगा या आपका जो भी ऑफलाइन या ऑनलाइन scholarship होगा, वहाँ पे उसके रिगार्डिंग आपको क्या करना है, उनसे कांटेक्ट कर सकते हो, उनसे पूछ सकते हो ये लिस्ट आ चुका है कि नहीं। मोस्ट ऑफ the scholarship जो है फरवरी और मार्च में आपको मिल जाती है, तो आप वैसे जो है वो scholarship बाकी चेक कर सकते हो। आज का वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को लाइक, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना एंड इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिएगा।